सम्मुख सुशोभित श्री परमहंस महान विभूतियों की सुंदर झांकियों को अपने मन मंदिर में बसाते हुए एक दफा प्रेम सहित मिलकर बोलिए, प्रेम सरोवर है अगम, यहाँ न आवत कोई, आवत सो फिर जात नहीं, रहत यहीं का होए। प्रेमियों, सांसारिक प्रेम न तो सच्चा है और ना ही स्थायी। इस क्षणिक प्रेम के पीछे इंसान अपने श्वासों की अनमोल पूंजी यूं ही खोकर स्वयं ही मोह ममता में उलझ रहा है और अपना तन मन धन न्यौछावर कर रहा है, जिसका परिणाम केवल चौरासी लाख योनियों का बंधन ही है। और वहीं प्रभु का सच्चा भक्त अपने प्रभु प्रियतम के पीछे सर्वस्व निशावर कर देता है। वे अपने प्रियतम के लिए तन प्राणों की भी बाजी लगा देता है और अपने प्रभु के प्यार को पाने के लिए संसार के सब सुख भूल जाता है। तभी तो वो अपने मालिक की प्रसन्नता का पात्र बनता है। मोहब्बत में ये लाजिम है कि जो कुछ है फिदा कर दे। मोहब्बत में वो ताकत है कि बंदे को भी खुदा कर दे। एक सच्चा भक्त सर्वस्व समर्पण करके ही सच्चे प्रेम को पा सकता है। जो प्रेम का पुजारी है वो सदा ही प्रेम का ही वरदान मांगता है और हमेशा ही अपने सदगुरु के चरणों में यही प्रार्थना करता है कि हे मेरे सदगुरु, मुझे अपना प्रेम दीजिए। सच्चा प्रेम यदि बाजार से खरीदी जाने वाली वस्तु होती तो सभी धनवान लोग इसे खरीद कर अपने पास संचित कर लेते और बेचारे निर्धन लोग तो इनसे वंचित रह जाते। यदि इस प्रेम के मार्ग में राजा और रंक का भेद होता तो भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी दुर्योधन के छत्तीस प्रकार के व्यंजनों को ठुकरा कर भक्त विदुर जी के घर न जाते, न ही वहां बिना नमक का साग स्वीकारते, न ही केलों के छिलके खाकर उनका गुणगान गाते। प्रेम की डोरी में जब एक बार प्रभु बंध जाते हैं तो फिर उसे किसी चीज की कमी नहीं रह जाती। ये प्रेम ही तो सब साधनों का मूल है। परम संत श्री कबीर साहब जी अपनी वाणी में फरमाते हैं कि सब आए उस एक में, डार पात फल फूल, अब कहो पाशे क्या रहा, वही पकड़ा जब मूल। सब साधन का मूल है दुर्लभ सतगुरु प्रेम, प्रेम बिना थोथे सभी ज्ञान ध्यान अरुनेम। जिस प्रकार पेड़ को सींचने के लिए डाली डाली और पत्तों को पानी देने की अपेक्षा केवल जड़ में ही पानी देना पर्याप्त होता है, उसी प्रकार अन्य सब साधन जप तप ध्यान और ज्ञान आदि करने के स्थान पर यदि केवल प्रभु परमात्मा से प्रेम किया जाए तो उन्हें पा लेना अति सरल हो जाता है। इसी सच्चे प्रेम में व्याकुल राजरानी मीराबाई को राणा की ओर से भेजे गए नाक से भी कोई आंच नहीं आई। उसे तो उस काले विषधर में भी अपने गिरधर गोपाल के साक्षात दर्शन हो रहे थे और विष का प्याला भी उसके लिए सुधा रस बन गया। और वहीं भक्त प्रहलाद ने भी प्रभु प्रेम में मग्न होकर अपने पिता द्वारा दी गई अनेकों दारुण यातनाएं सहन की। इन सब विपदाओं से उसका बाल भी बांका न हुआ, अपितु इनसे तो उनकी भक्ति में और भी चार चांद लग गए। प्रेमियों, इसमें कोई संदेह नहीं है कि सच्चे प्रेमियों की राह में संसार कई प्रकार के रोड़े अटकाता है, परंतु इनसे उनका कुछ भी नहीं बिगड़ता, क्योंकि उनकी सूरत अपने इष्ट देव के चरणों में लीन होती है, अपने सदगुरु के चरणों में लीन होती है, तो उसे लोगों द्वारा दिए हुए कष्टों का बोध कैसे होगा। एक सच्चे प्रेमी को अपने प्रियतम के अतिरिक्त और कुछ भी नजर नहीं आता। प्रेम स्वयं ही भगवान है। ऐसे सच्चे प्रेम के हृदय में आ जाने पर संपूर्ण वासनाएं नष्ट हो जाती हैं, मन निर्मल हो जाता है और ऐसे सच्चे प्रेमियों के साथ सदगुरु स्वयं विचरण करते रहते हैं। कबीर मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, पाशे लागा हरि फिरे कहत कबीर कबीर। प्रेमी भक्त अपने मन में किसी अन्य का चिंतन न करके दिन रात सच्चे प्रेम का आनंद प्राप्त करता ही रहता है। उसे तो प्रियतम के बिना अन्य किसी से कोई सरोकार नहीं होता। उसकी तो केवल यही अभिलाषा होती है कि नैनों की करी कोठरी, पुतली पलंग बिछाए, पलकों की चिकडारी के पिया को लिया रिजाए। जगत के सकल आडंबरों से अपनी चित्तवृत्ति को समेटकर भगवान के साथ अपने नाते को सुदृढ़ करना ही अपने में सच्ची मानवता भरना होता है। और प्रभु के प्रेम के बिना इस झूठे संसार के पदार्थों में आसक्ति रखकर दुख और पीड़ाओं को निमंत्रण देना होता है। परम संत श्री कबीर साहिब जी कथन करते हैं कि जिस प्रकार लोहार की धोकनी निर्जीव होते हुए भी श्वास लेती हैं, उसी प्रकार भगवान के प्रेम के बिना मनुष्य जीवित तो रहता है, परंतु निष्प्राण की बाती। वह तो बस श्वास लेकर अपनी जीवन यात्रा पूर्ण कर रहा है। देखा जाए तो संसार में इंसान अपने प्रेम की भावनाओं का सदुपयोग नहीं कर पा रहा। अपने इस प्रेम को उसने झूठे संसारिक प्रेम में बदल दिया है। संसार का प्यार प्रेम न रहकर मोह का रूप है। इसको धारण करके मनुष्य कुरगामी हो जाता है। अपने आंचल में फूल न भरकर कांटे भर लेता है। और यही मोह सारे दुखों और परेशानियों का मूल है। मोह सकल व्याधीन कर मूला, तीन ते पुनि उपजही बहुसूला। इस संसार में प्रेम का प्रभाव अनूठा होता है। वही प्रेम जब संसार के सामानों से, धन ऐश्वर्यों से, माया के पदार्थों से होता है तो उसका फल दुख, चिंता, कलह, कल्पना के अतिरिक्त और कुछ नहीं होता। संसार में रहते हुए तो ऐसे प्रेम को पा लेना सरल है, किंतु ये तो प्रेम का नित्यांत ही दुरुपयोग है। सभी लोग इस मोह ममता में लीन है, जिसका परिणाम आवागमन का चक्कर है। सतपुरुष श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज जी अपने वचनों में फरमाते हैं कि अति सुंदर कुलीन चतुर मुखी ज्ञानी धनवंत, मृतक कहिए नानका जिन प्रीति नहीं भगवंत।